सो हे गाइस यार welcome back to the channel. And guys आज की इस video में Pokemon Master Unite the Final Battle के सेकंड पार्ट में क्या हुआ है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन जिन लोगों को नहीं पता, मैं उन लोगों को बता देता हूँ कि ये मेरी खुद की बनाई गई मूवी है, ये कोई पोकेमॉन की ऑफिशियल मूवी नहीं है। तो अगर आप लोग इस मूवी का फर्स्ट पार्ट देखना चाहते हैं तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आपको ये मूवी पसंद आती है तो लाइक कर देना, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि ऐसे ही पोकेमॉन्स की और भी कई सारे मूवी आने वाली हैं इस चैनल पे, तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए अब ज़्यादा वक्त नहीं बर्बाद करते हैं और इस मूवी के सेकंड पार्ट को शुरू करते हैं। तो पोकेमॉन मास्टर के दिए गए हुए चैलेंज को ऐश एक्सेप्ट कर लेता है और पूरे जोश में रहता है, क्योंकि अब ऐश के अंदर एक आग थी जो उस पोकेमॉन ट्रेनर को जला के भस्म कर देना चाहती है। कुछ दिन बाद पिकाचू भी पूरी तरह से ठीक हो जाता है। अब ऐश ये सोचता है कि वो पोकेमॉन मास्टर के सामने कौन-कौन से पोकेमॉन को चुने, क्योंकि पोकेमॉन मास्टर ने कहा था कि उसके पोकेमॉन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसीलिए अगर ऐश को पोकेमॉन मास्टर को हराना है तो उसे अपने टीम में सिर्फ स्ट्रॉन्ग पोकेमॉन को ही रखना पड़ेगा। ऐश काफ़ी ज़्यादा परेशान रहता है इस बात को लेकर कि वो अपने टीम में किस पोकेमॉन को ले। ऐश काफ़ी ज़्यादा सोचता है इस बारे में और वो फाइनली डिसाइड कर लेता है कि वो अपने टीम में किसको किसको रखेगा, लेकिन वो रिवील नहीं करता। वो किसी को भी नहीं बताता कि मेरे टीम में कौन-कौन से पोकेमॉन है। ऐश कहता है कि तुम सभी को पोकेमॉन स्टेडियम में पता चलेगा कि मैंने कौन-कौन से पोकेमॉन को चुना है। फिर वो दिन भी आ जाता है जिस दिन ऐश और पोकेमॉन मास्टर की बैटल होने वाली थी। ऐश बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में रहता है, वो ज़रा सा भी नर्वस फील नहीं करता। ऐश देखता है कि वहाँ पर बहुत सारे लोग आए हुए रहते हैं, पूरा स्टेडियम भरा हुआ रहता है, सब लोग ऐश और पोकेमॉन मास्टर की बैटल देखना चाहते हैं। फिर पोकेमॉन मास्टर भी वहाँ पर आ जाता है और वो ऐश को देखता है और कहता है कि फाइनली ऐश वो दिन आ गया जब मैं तुम्हें पूरी दुनिया के सामने एक मजाक बना दूंगा। ऐश कहता है कि कौन किसका मजाक बनाएगा वो तो वक्त बताएगा। पिछले मैच से मैंने बहुत कुछ सीखा है, जिस तरह तुमने मुझे पिछले मैच में हराया वैसे ही अब तुम हारोगे और मैं बनूंगा पोकेमॉन मास्टर। वो ट्रेनर कहता है कि मैं तुम्हारी बात से बहुत इम्प्रेस हुआ हूँ ऐश, चलो इसी बात पे मैं तुम्हारी थोड़ी मदद कर देता हूँ, मैं बिना किसी पोकेमॉन को स्विच किए तुम्हें हराऊंगा। सभी लोग पोकेमॉन मास्टर की बात सुनकर बहुत ज़्यादा शौक में आ जाते हैं, क्योंकि आज तक किसी भी ट्रेनर ने पोकेमॉन स्टेडियम में ऐसा नहीं किया है, इसीलिए सभी लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं। फिर ऐश कहता है ठीक है तो चलो देखते हैं कि कौन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। फिर इनकी बैटल स्टार्ट हो जाती है। पोकेमॉन मास्टर अपना पहला पोकेमॉन ड्रैगनाइट को चुनता है और ऐश अपना पहला पोकेमॉन सेप्टाइल को चुनता है। पोकेमॉन मास्टर कहता है कि वाओ, एक ग्रास टाइप पोकेमॉन, लेकिन क्या मतलब जब वो मेरे ड्रैगनाइट से हार जाएगा। ड्रैगनाइट सेप्टाइल पे फ्लेम थ्रोवर यूज़ करो। ऐश कहता है सेप्टाइल बुलेट सीड इस्तेमाल करो।
फ्लेम थ्रोवर और बुलेट सीड आपस में टकराते हैं, लेकिन ड्रैगनाइट का फ्लेम थ्रोवर बुलेट सीड को चीरता हुआ जाके सेप्टाइल को लग जाता है। फिर ऐश सेप्टाइल को लीफ ब्लेड इस्तेमाल करने के लिए कहता है, लेकिन तभी ड्रैगनाइट हवा में उड़ जाता है, जिसकी वजह से सेप्टाइल अपना लीफ ब्लेड इस्तेमाल नहीं कर पाता। फिर वो ट्रेनर कहता है, ड्रैगनाइट आइस बीम यूज़ करो, और ड्रैगनाइट का आइस बीम सेप्टाइल को लग जाता है। आइस बीम की वजह से सेप्टाइल को काफ़ी चोट पहुंचती है, इसीलिए ऐश सेप्टाइल को वापस बुला लेता है और उसकी जगह पिकाचू को भेजता है। फिर वो पोकेमोन मास्टर ड्रैगनाइट को थंडरबोल्ट यूज़ करने के लिए कहता है, लेकिन पिकाचू उसे झेल लेता है। और फिर ऐश भी पिकाचू को थंडरबोल्ट यूज़ करने के लिए कहता है, लेकिन ड्रैगनाइट भी उसे झेल लेता है। फिर ऐश पिकाचू को आयरन टेल यूज़ करने के लिए कहता है, लेकिन ड्रैगनाइट हवा में चले जाता है, जिसकी वजह से पिकाचू अपना आयरन टेल उसे नहीं मार पाता। ऐश सोचता है कि अगर ड्रैगनाइट ऐसे ही हवा में उड़ता रहा तो हम उसे नहीं हरा पाएंगे, कैसे भी करके ड्रैगनाइट को नीचे लाना पड़ेगा। तभी ऐश के दिमाग में एक आइडिया आता है। वो पिकाचू को कोई भी अटैक परफॉर्म करने के लिए नहीं कहता, वो सिर्फ ड्रैगनाइट के मूव से बचने के लिए कहता है। ड्रैगनाइट अपने जितने भी मूव इस्तेमाल कर रहा था, पिकाचू उन सभी मूव से सिर्फ बच रहा था और वो कोई भी अटैक परफॉर्म नहीं कर रहा था। ऐसे करते करते ड्रैगनाइट काफ़ी थक जाता है। फिर वो पोकेमोन मास्टर इस चीज़ से काफ़ी फ्रस्ट्रेट हो जाता है, इसीलिए वो ड्रैगनाइट को हाइपर बीम यूज़ करने के लिए कहता है। ड्रैगनाइट अपनी पूरी ताकत से हाइपर बीम यूज़ करता है पिकाचू पे, और पिकाचू भी उस हाइपर बीम से नहीं बच पाता और पूरे स्टेडियम में काफ़ी धुआं हो जाता है, जिसकी वजह से पता नहीं चलता कि वहाँ पर क्या चल रहा है। सभी लोगों को ऐसा लगता है कि पिकाचू हार गया होगा, लेकिन थोड़ी देर में जब धुआं हटता है तो सभी लोग देखते हैं और काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं, क्योंकि पिकाचू वहाँ पर अभी भी टिका था और अपने पूंछ पे खड़ा था। सभी लोगों को यकीन नहीं होता कि आखिर पिकाचू बच कैसे गया। फिर ऐश बताता है कि पिकाचू ने अपने पूंछ को स्प्रिंग की तरह इस्तेमाल किया। ड्रैगनाइट का हाइपर बीम जब पिकाचू को लगा तो पिकाचू ने अपने पूंछ की मदद से उस हाइपर बीम को ज़मीन में डाल दिया, जिसकी वजह से पिकाचू ड्रैगनाइट के हाइपर बीम को झेल पाया। फिर वो पोकेमोन मास्टर ड्रैगनाइट को आइस बीम यूज़ करने के लिए कहता है, लेकिन ड्रैगनाइट आइस बीम यूज़ नहीं कर पाता, और वो इसलिए क्योंकि ऑलरेडी ड्रैगनाइट ने एक स्ट्रॉन्ग मूव इस्तेमाल किया है जो कि हाइपर बीम, इसीलिए अब वो वापस एक मूव इस्तेमाल करने के लिए उसको रिचार्ज होना पड़ेगा। और यहीं पर ऐश को मौका मिल जाता है ड्रैगनाइट को हराने का। वो पिकाचू को कहता है, पिकाचू एजिलिटी इस्तेमाल करो। पिकाचू अपने एजिलिटी इस्तेमाल करता है और वो ड्रैगनाइट के सर पर चढ़ जाता है। और फिर बाद में पिकाचू को ऐश कहता है कि यही वक्त है पिकाचू, थंडर अटैक इस्तेमाल करो। पिकाचू अपना थंडर अटैक इस्तेमाल करता है और ड्रैगनाइट हार जाता है। अब यहाँ पर पोकेमोन मास्टर का एक पोकेमोन हार चुका है। पोकेमोन मास्टर कहते हैं, वाह ऐश, मानना पड़ेगा, सच में तुम्हारे अंदर दिमाग तो है, लेकिन देखते हैं क्या तुम मेरे इस पोकेमोन को हरा पाते हो। जाओ मोल्ट्रेस, अपनी ताकत दिखाओ। मोल्ट्रेस को देखकर पूरी ऑडियंस हैरान हो जाती है, क्योंकि उन्हें नहीं पता था कि पोकेमोन मास्टर के पास एक लेजेंडरी पोकेमोन भी है। ऐश अपने पिकाचू को वापस बुला लेता है और पोकेमोन मास्टर को कहता है, मुझे मालूम था कि तुम मेरे सामने मोल्ट्रेस को ज़रूर यूज़ करोगे, इसीलिए मोल्ट्रेस को हराने के लिए मेरे पास मेरा सीक्रेट वेपन है।
जाओ ग्रेनिंजा। ग्रेनिंजा स्टेडियम में आता है और पूरे कॉन्फिडेंस में रहता है। पोकेमोन मास्टर कहते हैं तो ये है तुम्हारा सीक्रेट वेपन। ऐश कहता है नहीं। ऐश ये चीज़ बोलकर ग्रेनिंजा को बॉन्ड इवॉल्व कर देता है और ऐश ग्रेनिंजा बना देता है और फिर कहता है ये है मेरा सीक्रेट वेपन। पोकेमोन मास्टर एक छोटी सी स्माइल देते हैं और मोल्ट्रेस को फायर ब्लास्ट यूज़ करने के लिए कहते हैं। ऐश ग्रेनिंजा को डबल टीम यूज़ करने के लिए कहता है। ग्रेनिंजा अपने डबल टीम की मदद से फायर ब्लास्ट से बच तो जाता है, लेकिन फिर पोकेमोन मास्टर मोल्ट्रेस को फ्लेम थ्रोअर यूज़ करने के लिए कहते हैं और मोल्ट्रेस अपने फ्लेम थ्रोअर की मदद से ग्रेनिंजा के सारे डबल टीम को ख़त्म कर देता है। फिर ऐश ग्रेनिंजा को कट अटैक इस्तेमाल करने के लिए कहता है। ग्रेनिंजा अपने कट अटैक को एक शील्ड की तरह इस्तेमाल करता है, जिसकी वजह से वो मोल्ट्रेस के फ्लेम थ्रोअर से बच जाता है। लेकिन मोल्ट्रेस की आग बहुत ज़्यादा गर्म थी और इस वजह से ग्रेनिंजा के हाथ बहुत जल जाते हैं। फिर वो पोकेमोन ट्रेनर मोल्ट्रेस को कहता है, फायर ब्लास्ट यूज़ करो Moltres. Moltres fire blast use करता है और वो ग्रेनिंजा को जाके लग जाता है। ऐश ग्रेनिंजा को एरियल एस यूज़ करने के लिए कहता है। ग्रेनिंजा अपने एरियल एस की मदद से मोल्ट्रेस को बहुत मारता है, लेकिन तभी पोकेमोन मास्टर मोल्ट्रेस को अपना स्ट्रॉन्ग मूव यानी कि बर्न अप यूज़ करने के लिए कहता है। फिर ऐश कहता है, ग्रेनिंजा अब इस बैटल को ख़त्म करने का वक्त आ गया है, अपनी पूरी ताकत से जायंट वाटर शूरिकेन यूज़ करो मोल्ट्रेस पे। फिर ग्रेनिंजा और मोल्ट्रेस दोनों ही अपने सबसे पावरफुल मूव एक दूसरे पे इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से एक बहुत बड़ा सा एक्सप्लोजन क्रिएट होता है और हर जगह धुआं धुआं हो जाता है। और जब धुआं हटता है तो हम देखते हैं कि मोल्ट्रेस हारा हुआ रहता है और ग्रेनिंजा अभी भी खड़ा था। और ये चीज़ देखकर ऐश बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, क्योंकि अब पोकेमोन मास्टर के दो पोकेमोन हार चुके थे और ऐश के अब तक एक भी पोकेमोन नहीं हारे थे। लेकिन ग्रेनिंजा काफ़ी कमज़ोर हो जाता है, इसीलिए ऐश ग्रेनिंजा को वापस बुला लेता है। फिर पोकेमोन मास्टर अपना अगला पोकेमोन चुनता है, जो कि था डार्कराय। डार्कराय को देखकर काफ़ी लोग हैरान हो जाते हैं, क्योंकि एक लेजेंडरी पोकेमोन के बाद उसके पास एक मिथिकल पोकेमोन भी है। ऐश सोचता है कि डार्कराय के सामने मुझे कौन सा पोकेमोन इस्तेमाल करना चाहिए। फिर ऐश अपना अगला पोकेमोन चुनता है, जो कि था सबटायल। अब सबटायल और डार्कराय में कौन जीतेगा? क्या ऐश पोकेमोन मास्टर को हरा के पोकेमोन मास्टर बन पाता है? ये जानने के लिए देखते रहिए Pokemon Master Unite the final battle.